A very special good evening to all of you my lovely students तो कैसे हैं आप लोग उमीद है आप सबही लोग अच्छी होंगे पढ़ाई भी अच्छी चल ले होगी दोस्तों आजकी क्लास बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी बहुत ही ज़्यादा इस्पेसल होगी क्योंकि याध की चलास में साइन्स के विबी आई याई कोस्चन्स करेंगे जो आपके विहार विफ, छारखान पैरा मेडिकल एक चाहिए काफ़े ज़्यादा महतन होगी तो चलिए आज की क्लास को स्ठाट करते हैं तो class को start करने से पहले एक छोटी सी request है student यदि आप लोग हमारे चैनल पे नए है पहली बार है तो इस चैनल को subscribe कर लिजिए और bell icon को hit कर लिजिए और दोस्तो class PDF के लिए आप लोग हमारे telegram app से भी जुड़ जाएए इसके लिए आपको जाना होगा telegram app पे और वहाँ search करना हो down के विधी से किसे प्राप्त किया जाता है बताना है what is obtained by downs method तो downs की परक्रिया के द्वारा किसे प्राप्त किया जा सकता है बताना है पहला option है sodium दूसरा option है aluminium तीसरा option है copper चाथा option है silver यानी ag जल्दी से बताएए बच्चो बिल्कुल fast तो very good student यदि आपने जवाब दिया है option जो नमरे देना आपका अंसर सही है ठीक है तो down की विधी से जो है sodium को प्राप्त किया जाता है अब देखें कोशन और बन जाता है कि down की प्रिक्रिया में जो sodium है न वो किसके electrosis द्वारा प्राप्त किया जाता है देखिए ये भी कोशन बन जाता है बच्चो कि down की प्रिक् किया जाता है डाउन की प्रिक्रिया में sodium किसके electrosis कि स्के प्रिक्रिया में जो है सोडियम किसके इलाक्रोसिस त्वारा प्राप्त किया जाता है तो मोल्टन सोडियम क्लोराइड ठीक है इसको लिख लिजेगा मोल्टन सोडियम क्लोराइड यानी एने सील मोल्टन सोडियम क्लोराइड ठीक है चलिए चलिए स्टुडेंट बढ़ते हैं अगले question की तरफ चले student अगला परश्ट ने है Valium Valium है पीडा हारी है प्रतिरोदी है प्रति हिस्टामीन है प्रसानतक है जल्दी बतावेगा Valium क्या है दिलकुल fast यानि देखे पीडा हारी यानि जिसको इंगलिस में एनलजेसिक कहेंगे एनल्जेसिक ठीक है और प्रति रोधी यानि अन्मिन्टिशप्टिक थिक है मैं लिख देता हूँ इंग्लीस में काफी बच्छी इंग्ली से हैं तो नको भी देखिए वैलियम क्या है वैलियम जो है बच्चो एक प्रकार का ये प्रसांतक औसदी है यानि चिंता को दूर करने में इस औसदी का प्रियोग होता है क्या है ये एक प्रसांतक यानि रिलक्सेंट वगरा के लिए इसको यूज किया जाता है तो ये वैलियम क्या है प्रसांत तक औसदी है और इसका परियोग इसका परियोग जो है चिंता वगारा को दूर करने के लिए किया जाता है ठीक है तो आप्शन नमर डी जो है आपके इस कुश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ठीक है चलिए बढ़ते हैं अगले कुश्चन की तरफ अगला प्रेश्चन है एसबैस्टोस एसबैस्टोस है क्या है कार्बोनेट है ऑकसाइड है सिलिकेट है या सलफाइड है जल्दी से बताइएगा एसबैस्टोस है ये एक क्या है बिल्कुल फास्ट कार्बोनेट है ऑकसाइड है सिलिकेट है या सलफाइड है तो जी हाँ दोस एसबैस्टोस का मतलब क्या होता है ये भी जानना जरूरी है तो बच्चो इसका मतलब होता है ऐसा पदार्त जो आग नहीं पकड़ता और ये प्राकर्तिक रूप में मिलने वाला सिलिकेट का एक प्रकार होता है ठीक है तो ये क्या है एक प्रकार का सिलिकेट का प्रकार है य चलिए बढ़ते हैं अगले कुशिन की तरफ चलिए स्टुडेंट अगला प्रेश्न है टिंडल प्रभाव से एक विलियन का पता लगाया जा सकता है जल्दी से बताना है टिंडल प्रभाव से एक विलियन का पता लगाया जा सकता है कौन सा विलियन होगा प्रोटीन का लिप दिखिते हो तक है, कि टिंडल प्रभाव जो है यह कुलाइडी मिलियनों द्वारा प्रदर्शित होती है, यह प्रभाव कापी बड़े अकार के कणों द्वाला प्रकास के विछेपन का कारण भी बनता है और यही कारण है कि इन कोलाइडी विलियनों में प्रकास दिखाई देता है अब देखे जैसे धूआ हो गया आपका धूआ हो गया अकास का नीला रंग हो गया यह सभी क्या है बच्चों यह सभी कोलाइडी विलियन है और टिंडल प्रभाव ये सभी प्रदर्शित करते हैं ठीक है ये भी याद रखना है ठीक है चलिए बढ़ते हैं अगले कुश्चन की तरफ चलिए स्टुडेंट अगला प्रेश्चन है संपर्क विधी किसके उत्पादन के लिए होती है बताइए हनो 3, HCl, H2S4 या NH3 यानि नाइटरिक एसीड या हाइडरोक्लोरिक एसीड या सल्फ्यूरिक एसीड या अमोनिया जल्दी से बताइएगा संपर्क विधी जी हाँ दोस्तों संपर्क विधी जो है किसके उत्पादन के लिए होती है तो जी हाँ यदि आपने जवाब दिया है option number C यानि अमल क्या है सल्फ्यूरिक अमल है ठीक है यह वही अमल है जो बैटरियों में यूज किया जाता है ठीक है पूछता है कि घरेलू बैटरी में किस एसीड का प्रियोग होता है घरेलू जो बैटरी होते है उसमें किस अमल का प्रियोग किया जाता है सल्फ्यूरिक अमल का प्र की तरफ स्टूडेंट जि अगला प्रेश्न है कच्चे लोहे में क्या अधिकतला मात्रा में सुद्य के रूप में उपस्तित होता है यानि देखियें कच्छा लोहा जिसको हम लोग div पीग आइरन भी कहते हैं इसको हम लोग क्या कहते हैं पीग आईरन बी कहते हैं तो पीग आइरन में क्या जो है अधिता मात्रह में असुद्धिक रूप में उपस्तित होता है कार्वन silicon, phosphorus या magnez, जल्दी से बताईए तो देखे सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि कच्चा लोहा जो है ये किस धातूओं का मिसरन है तो देखे कच्चा जो लोहा होता है न ये carbon का silicon का, carbon का silicon का, magnez का और साथी साथ इस्टूडेंट, phosphorus का और sulfur का फासफोरस और सल्फर का ये क्या होता है मिसर धातू होता है यानि मैं क्या बताया कि ये जो कच्छा लोहा है ये कार्बन सिलिकॉन मैगनेज फासफोरस और सल्फर का मिसर धातू है अब इसी में जो कार्बन जो है ये अधिक्तम मात्रा में होता है तो आंसर क्या हो जाएगा किस question का correct answer हो जाएगा चले बढ़ते हैं अगले question की तरफ चले student अगला question है कौन पादप बीज तो बनाता है लेकिन पुष्प नहीं which plant produces seeds but not flowers जल्दी से बताएगा मक्का, पुदीन, पीपल या चीड जल्दी से बताएगा कौन पादप यानि कौन प्लांट है जो seed तो बनाएगा, seed को produce करेगा लेकिन flower नहीं, लेकिन पुष्प नहीं तो जी हाँ, मित्रो यदि आपने जवाब दिया है, option number D यानि पाइनस यानि चीड दैन आपका अंसर सही है, ठीक है समझ में आया है, तो option number D यानि पाइनस में, फूल का निर्मान नहीं होता, लेकिन इसमें बीजो का निर्मान संकुओ में होता है तो चलिए बढ़ते है, अगले question कि तरफ यादि class अच्छी लग रही है, interesting लग रही हो तो इस class को एक like जोट दे दीजेगा बच्चो चलिए student अगला प्रेश्ण है कौन एक मानों का घनिस्टतम संबंदी है बताना है चिंपैंजी गोरिला औरंगोटान गिब्बन यानि आपको बताना है मानों का घनिस्टतम संबंदी हिन चारों में से कौन सा है तो very good student यदि आपने जवाब दि या अप्षन नमर यानि चिंपैंजी देनापका अंसर तो पुट्यों याद रखना है जैकि मानों और चिंपैंजी का जीनोम क्रम जो है yn 놓 Ashley में दशनलों 8 हट तक समान है इसलिए जो है मानों का घनिष्टतम संबंदी किसे माना गया है चिंपैंजी को माना गया है ठीक है चलिए बढ़ते हैं अगले कोष्यन की तरफ स्टुडेंट चलिए स्टुडेंट अगला प्रेशन है कोहनी किस प्रकार की संधी है खुंटिदार कबजा विसरपी कंदु खलिका यानि प्रस्ण यह है कि हमारी कोहनी जो होती है उसमें किस प्रकार की संधी होती है बताईएगा किस प्रकार की संधी होती है तो देखिए बच्चो सबसे पहले जानी है आप लोग संधी के बारे में ठीक है कि संधी का मतलब क्या होता है तो इसका मतलब होता है बच्चो जोईंट यानि कहने का मतलब दो अस्थियों के जुड़ने का इस्थान क्या दो अस्थियों के जुड़ने का इस्थान को ही हम लोग क्या कहते हैं जॉइंड कहते हैं यानि संधी कहते हैं अब देखिए अब आता ही है कोहनी पुछा है कि कि किस प्रकार की संधी है तो यहाँ पर कोहनी की संधी कोहनी की संधी जो होती है वचो वो कैसी होती है तो हाथ की humorous ध्यान दिजिएगा हाथ की humorous तथा radio अल्ला के बीच की अस्ति अब यहाँ पे जो कोहनी की संदी होती है यह कैसे होती है तो हाथ की humorous तथा radio अल्ला के बीच की अस्ति radio अल्ला के बीच की अस्ति ठीक है radio अल्ला के बीच की अस्ति अब इसी के mid point को कौन से संदी कहा गया यानि हाथ की humorist तथा radio अलना के बीच की अस्थी को क्या कहा गया है कबजा संदी कहा गया है ठीक है कबजा कहा गया है तो इसका अंसर क्या हो जाएगा हमारी कोहनी जो है किस परकार की संदी होती है तो एक कबजा संधी होती है डारिक्ट याद कर लीजेगा बच्चों पुछा जाता है ठीक है चलिए बढ़ते हैं अगले कुश्चिन की तरफ तो अभी देखे स्टुडेंट आप से पुछा था कोहनी किस परकार की संधी है माल लेजे आप से पूछले कि गुठने के बार में पूछले कि गुठने की संधी किस परकार की संधी होती है गुठने की जो संधी है वो किस परकार की होती है तो यह होती है इसको भी याद रख लेना है सिनोवियल संधी होती है ठीक है इसको भी आप लोग याद कर लीजेग साइनोवियल संदी होती है दीख है गुटनी की संदी किस परकार की संदी होती है सिनोवियल संदी होती है चलिए बढ़ते हैं अगले question की तरफ चलिए student अगला प्रेशन है कौन सी कोसिका हिपेरिन का स्त्रावन करती है यानि which cell secrets हिपेरिन बताए उदासिन रागी छाड़क रागी योसीन रागी या मोनोसाइट जल्दी से बताएगा कौन सी कोसिका जो है हिपेरिन का सिक्रेशन करती है यानि स्त्रावन करती है तो बच्चो डेरेक्ट याद रखना है क्या होगा इसका अंसर तो option number B यानि छाड़क रागी ठीक है तो कौन सी कोशका है छाड़क रागी है जो हिपेरिन का इस्तरावन करती है ठीक है चलिए बढ़ते हैं गले कोशिन की तरफ student चलिए student अगला प्रेशन है किसमें तंत्रिका कोशिका होती है लेकिन मस्तिस्क नहीं होता बच्चो किसमें बताईए which has nerve cell but does not have a brain किसमें sponge में, केचुआ में, कौकरोज में या हाइडरा में जल्दी से बताईएगा किसमें तंत्रिका कोशिका तो होती है लेकिन brain नहीं होता मस्तिस्क नहीं होती तो जी हाँ, यदि आपने जवाब दिया है option number D यानि हाइडरा देन आपका अंसर सही है अब देखें बच्चो हाइडरा क्या है तो एक जन्तू है और प्रस्न ये भी पूछ लेता है कि हाइडरा जो है ये किस संग के अंतरगत आता है बताये तो हाइडरा जो है ये किस संग के अंतरगत आता है तो याद रखना है ये निडेरिया संग के अंतरगत आता है किसके निडेरिया निडेरिया संग के अंतरगत आता है तो ये बच्चो एनलीडा याद रखना है ये एनलीडा संग का सदस्य होता है और एनलीडा संग में खंड युक्त कीड़े आते हैं और इनका सरीर ना काफी लंबा होता है और कई खंडों में विभक्त रहता है ठीक है बात करेंगे बच्चो कौकरोज के बारे में ठीक है तो कौकरो जो है किस संग में आता है तो ये किस संग में आता है तो अर्थो पोड़ा में आता है है ना अर्थो पोड़ा में आता है और किस वर्ग के अंतरगत आता है ये किस वर्ग के अंतरगत आता है तो ये इनसेक्टा है ना इनसेक्टा वर्ग के अंतरगत आता है तो ये सब चले स्टुडेंट अगला प्रेश्चन है एक ट्रेन 400 मीटर लंबे पूल के उपर से गुजरती है यदि ट्रेन की चाल 30 मीटर पर सेकेंड है और ट्रेन पूल पार करने में 20 सेकेंड का समय लेती है तब ट्रेन की लंबाई क्या है दिखिए ये कोशन वैसे तो मैक्स का एक ट स्टेंज उससे पूछा गया है लेकिन फिजिक्स में भी इस टॉपिक का काफी यूज होता है स्पेट टाइम एंडिस्टेंज का है ना यानि समय दूरी और चाल का तो आए बनाते हैं तो बच्चो आप लोग एक फॉर्मूला जानते होंगे चाल बराबर दूरी बटा समय आप में से काफी बच्चे फॉर्मूला जानते होंगे कि चाल बराबर दूरी बटा समय होता है क्या होता है बच्चो चाल बराबर दूरी बटा समय याने स्पीड इस इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम ठीक है अब यहाँ पर दूरी क्या होगी तो देखिए पुल की लंबाई प्लस रेल गाड़ी की लंबाई यही दूरी हो जाएगी रेल गाड़ी की लंबाई ठीक है तो पुल की लंबाई और रेल गाड़ी की लंबाई यही आपका दूरी हो जाएगा ठीक है तो अब देखिए चाल कितना दिया हो है देखिए ट्रेन की चाल जो पूल के उपर से गुजरते यानि पूल की लंबाई दे दिया है कितना 400 मीटर ठीक है प्लस में अब देखे ट्रेन की लंबाई पुछा है तो रेल गाड़ी की लंबाई हमको नहीं पता है यही तो निकालना है तो इसको एक्स माल लेंगे और अपन में समय कितना लगता है तो एक्स बराबर 200 तो यहां से 200 मीटर जो है आपके इस कोशिन का अंसर आजाएगा यानि एक्स क्या मानत था आप लोगों ने रेल गाड़ी की लंबाई ठीक है तो रेल गाड़ी की लंबाई कितनी है त्रेन की लंबाई कितनी है 200 मीटर है यानि ऑप्शन नमर यह जो है आप किस प्यारे से question का correct answer हो जाएगा चलिए बढ़ते हैं अगले question की तरफ चलिए student अगला प्रेशन है छेत्रफल 0.001 cm2 की कील पर 50 Newton का बल लगाया जाता है तब दबाओ है यानि दबाओ यानि दाब प्रेशर पुछा है तो बच्चों प्रेशर बराबर क्या होता है आप सभी बच्चे जानते होंगे कि प्रेशर बराबर होता है force by area होता है न यानि दाब बराबर दाब बराबर अम लोग क्या लिखते हैं बल बटा छेत्रफल ठीक है तो यहां से देखिए दाब ही निकालना है बल कितना दिया हुआ है देखिए तो बल दे दिया है आपको 50 न्यूटन ठीक है यहां पर 50 कर देना है बटा में 6 तरफल देखिए 6 तरफल आपको दिया हुआ है 0 देखिए 6 तरफल कितना दिया हुआ है 0.001 cm2 में लेकिन यहां पर मीटर में बोला है मीटर स्क्वाइर में करना है यहां पर देखिए चेतरफल जो है बच्चो ठीक है ध्यान दिजेगा चेतरफल आपको दे दिया है 0.001 cm2 तो देखिए तो तीन डिजिट के पहले दसमलो है तो यहां पर तीन जीरो कर देंगे दसमलो हट जाएगा तो देखिए तीन डिजिट के पहले है न दसमलो तो दसमलो अटाएंगे तो बटा में 3-0 आ जाएगा एक लिक के 3-0 कर देंगे है न तो यह cm2 में हो गया लेकिन हमको m2 में करना है यानि एक बटा 1000 अब cm2 में बदलने के लिए क्या करते हैं cm2 है इसको m2 में बदलना है तो 100 गुने 100 कर देंगे ठीक है क्योंकि आप सभी बच्चों जानते हो कि एक cm2 बराबर कितना होता है तो यह कितना हो जाएगा एक बटा ठीक है एक बटा अब दिखे तो 0 कांट किए एक 2,3,4,5,6 यह,खे तो अब देखिए यहां से दाब कितना आ जाएगा तो दाब आ गया है बच्चों 50 अब यह 10 पावर साथ है इवपर चला जाएगा तो 50 गुनी 10 के पावर 7 Newton मीटर स्क्वाइर ठीक है तो option number क्या हो जाएगा बच्छों बताएए जल्दी से option number जो है C आपके इस प्यारे से question का correct answer हो जाएगा ठीक है चलिए बढ़ते हैं अगले question की तरफ student चलिए student ध्यान दीजेगा अगला question है दाब का एक मिली बार इसके लगभग बराबर है तो बच्छों pressure का जो एक मिली बार है वो किसके बराबर होता है तो एक बटा 100 Newton पर मिटर स्क्वाइर के या 1 Newton पर मिटर स्क्वाइर के या 10 Newton पर मिटर स्क्वाइर के या 100 Newton पर मिटर स्क्वाइर के जल्दी से बतायेगा सभी student बताएंगे बिल्कुल fast तो बच्चों याद रखेएगा दाब का चो एक मिली बार होता है दाब का एक मिली बार जो होता है न वो एक बटा 100 N बटा जो है याद कर लेना है चलिए बढ़ते हैं गले question कि तरफ हाँ जी तो option number क्या हो जाएगा option number A ठीक है option number A जो है इस पहरे से question का correct answer हो जाएगा चलिए बढ़ते हैं अगले question की तरफ चलिए student अगला question है एक तरंग 0.8 second में 24 चकर पूरे करती है तो इस तरंग का आवर्थकाल होगा देखिए तरंग का आवर्थकाल पूछा है तो आवर्थकाल कैसे निकालते हैं इसका सुत्र क्या होता है तो आवर्थकाल बराबर होता है one बटा आवर्थी यानि time period time period बराबर क्या होता है one upon frequency अरे बोलते होना f बराबर क्या बोलते होना one upon time period तो वही है time period बराबर क्या हो जाएगा one upon f हो जाएगा ठीक है तो देखिए अब आपको आवर्थी निकालनी होगी तो आवर्थी पता चल जाएगा तो आपको आवर्थकाल पता चल जाएगा तो द होता है n upon t n क्या है न क्या है बच्चों number of cycles दू लौनों की संख्या तो कितना है clique कितना है च् radius चकर दो लौनों की संख्या कितनी है 24 है और पτα में समय कितना लग रहा है ठी न तडीट ही न ऩो यहांसे आवरती कितना ये तो अवरती कितनी आन जाएगी 10 सजा गी आवरती जो है 30 आ घए ठीक है समझ में आए बच्चों अब देखिए अब यहाँ से आवर्त काल पिख Georgi कँ निकालना है तो आवर्त काल बराबर वन अपल आवर्ती कितनी है तीस है तो कितना आ गया आवरथ काल तो upon 30 30 जो है second आपका आजाएगा ठीक है तो answer क्या हो जाएगा option number C जी हाँ दोस्तो option number C जो है special question का right answer हो जाएगा चलिए बढ़ते है एक ले question की तरफ चलिए student आज की class का last question रहेगा और present है कि एक उत्तल दर्पन से बना प्रतिभीम हमिसा होता है यानि the image formed by a convex mirror is always जल्दी से बताना है उत्तल दर्पन में जो प्रतिभीम बनता है वो कैसा बनता है उत्तल दर्पन में वस्तू का प्रतिभीम जो है कैसा बनता है वास्ट वीक अभी वर्धित अभासी एवम अभी वर्धित या छोटा जल्दी से बताईएगा प्यारे बच्चो देखिए जल्दी से बताईएगा convex mirror में जो प्रतिभीम बनता है जो images बनता है object का वो कैसा बनता है तो जी हां मित्रो देखिए होता क्या है कि इसमें किसी वी वस्तू का जो प्रतिभीम होता है वो काल्पनिक और सीधा तथा वस्तू के अकार से छोटा बनता है कैसा बनता है किसी वी वस्तू का जो प्रतिभीम बनता है कैसा बनता है काल्पनिक सीधा यानि real and direct real erect बनता है इसमें किसी वी वस्तू का जो प्रतिभीम होता है काल्पनिक सीधा और वस्तू के अकार से छोटा और वस्तू के अकार से छोटा बनता है तो जल्दी से बता दीजे क्या आंसर होगा वस्तू के अकार से छोटा बनता है कोई भी पूछे ना आपसे कि उत्तल दरपन यानि convex mirror में वस्तु का जो प्रतिवीम है वो कैसा बनता है तो कालपनिक और सीधा यानि रियल यानि इरेक्ट और वस्तु के अकार से छोटा तो देखिए यहाँ पर कालपनिक और सीधा तो दिया नहीं है कहीं दिया है कहीं नहीं देता हूँ आप लोग को आप लोग को बताना है आउतल दरपन में प्रतिवीम कैसा बनता है ठीक है तो आप लोग वीडियो के कमेंट सेक्षन में पूरा अच्छे से बताईएगा कि कनके उमिरर में वस्तु का प्रतिवीम कैसा बनता है ठीक है आउतल दरपन में वस्तु क प्रतिवीम कैसा बनता आपको बताना है मैं हर एक student का comment चेक करूँगा और प्रयास करूँगा कि आप लोग के comment का reply कर सकूँ तो चलिए दोस्तों आज की स्क्लास में मिलते हैं गली क्लास में तब तक लिए बब बाइ टाटा चेक केर गूड नाइट